नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट सौरभ Technuter से हूँ और आज हम आपके लिए लेके आए हैं Wings Phantom 345 true wireless gaming earbuds. इसका हम करेंगे आपके लिए डिटेल रिव्यू और जानेंगे कि ये गेमिंग earbuds कैसा है। तो यहाँ बॉक्स के ठीक सामने यहाँ आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ आपको डिवाइस का नाम मेंशन है। इसके साइड में इसके कुछ फीचर्स हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पे आप देखिए, ये जो आपको डिवाइस है ये आपको तेरह M M drivers, up to fifty hours play time, forty millisecond low latency और बुलेट चार्ज वाले फीचर्स के साथ आता है। बॉक्स के ठीक नीचे देखिए, ये आपको Wings सिंक ऐप सपोर्ट वाले फीचर के साथ भी आता है। इसके साइड में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसके कुछ फीचर्स मेंशन है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। ये जो आपको गेमिंग earbuds है ये full touch control, digital display case design, voice assistant support और टाइप सी चार्जिंग वाले फीचर्स के साथ आता है। आइए अब हम चेक करते हैं कि यहाँ पे इसके दूसरे साइड में क्या मेंशन है। तो ये जो आपको earbuds है Bluetooth 5.3, speed sync, quad mic microphone और I P X five sweat and water resistant वाले फीचर्स के साथ आता है। यहाँ पे आप बॉक्स पे देख रहे होंगे। इसके ठीक पीछे यहाँ पे देखिए, ये जो आपको डिवाइस है ये आपको दो कलर में आपको मार्केट में अवेलेबल है, एक है ब्लैक और दूसरा जो कलर है ये है आपको व्हाइट। यहाँ पे आप देख सकते हैं। आइए अब हम यहाँ से इसके बॉक्स को ओपन करते हैं। तो इसके लिए यहाँ से इसके ऊपर के ये जो आपको रैपर है इसको हम यहाँ से कट करते हैं। ये देखिए, यहाँ से हम इसको कट कर रहे हैं और यहाँ से हम इसके ये जो ऊपर की ये जो रैपर है इसको हम हटा रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसके बॉक्स को यहाँ से हम ओपन करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने बॉक्स को ओपन कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको लेफ्ट हैंड साइड पे सबसे ऊपर ये है आपको स्टिकर्स दिए गए हैं, ये देख सकते हैं, इसमें काफ़ी स्टिकर्स हैं। ये देखिए, इसको हम साइड में रखते हैं। इसके अलावा ये देखिए, ये है आपको Wings की Phantom 345 true wireless gaming earbuds, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये आपको दिया गया है। इसको हम यहाँ से इसके रैपर यानी पॉलीथीन से हटाते हैं। ये देखिए, ये वाइट कलर में है। यहाँ पे आप देखें, ये पूरा का पूरा आपको ट्रांसपेरेंट है। यहाँ पे इसके बारे में हम थोड़ी देर के बाद हम बात करेंगे। इसके अलावा ये देखिए, ये जो आपको बॉक्स है इसमें क्या है ये हम चेक करते हैं। तो यहाँ से ओपन हम इसको कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये है इसका चार्जिंग कॉर्ड जो कि आपको यूएसबी टाइप सी वाला है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा इस बॉक्स के अंदर और भी कुछ है वो हम चेक करते हैं क्या है।
तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर आपको different different shapes and size के आपको earbuds आपको यहाँ पे दिए गए हैं। इसके अलावा सबसे नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक Wings करके एक पैकेट है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने पैकेट के अंदर से ये सारे कुछ पेपर्स को निकाला है। सबसे ऊपर ये देखिए, ये है यूजर मैनुअल, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके नीचे ये देखिए, ये है आपको नो हैसल गारंटी। इसी के थ्रू आप यहाँ पे इसको कनेक्ट करके आप अपनी वारंटी को आप ले सकते हैं इस डिवाइस के लिए। ये देखिए यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये आपको कुछ आपको कार्ड है, जैसे कि आपको रिवॉर्ड्स के लिए है। इसके नीचे आपको ये देखिए, ये है आपको विंग सिंक आपको ऐप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके क्यूआर कोड के थ्रू आप इसको अपने स्मार्टफोन के ऊपर आप डाउनलोड कर लोगे। आइए अब हम बात करते हैं इसके डिजाइन के बारे में। तो इसका जो ये चार्जिंग केस है ये आपको ट्रांसपेरेंट है और इसके अलावा यहाँ पे ये दोनों जो आपको Wings की ये आपको गेमिंग ईयरबड्स जो है ये दोनों आपको बाहर के साइड यहाँ पे आपको फिक्स हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इन दोनों ईयरबड्स के ठीक ऊपर आपको Wings की ब्रांडिंग भी दी गई है और इसके ठीक पीछे देखिए यहाँ भी आपको ट्रांसपेरेंट है और ये, ये देखिए ये आपको Wings की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको मेंशन है, ये आप देख सकते हैं। इसके ठीक नीचे यहाँ पे इसका USB type C charging port दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का आपको ये चार्जिंग केस है। इसके ठीक सामने आप देखिए यहाँ पे आपको Wings का लोगो दिया गया है, आप देख सकते हैं। आइए अब हम एक काम करते हैं, यहाँ से इन दोनों ईयरबड्स को हम बाहर निकालते हैं। ये देखिए इन दोनों ईयरबड्स को हमने बाहर निकाला और यहाँ पे ये देखिए इन दोनों के ऊपर आपको ब्लू कलर का एक छोटा सा टेप लगा है, इसको हम यहाँ से हम हटाएंगे। इन दोनों में से टेप को हमने हटा दिया है और यहाँ पे देखिए ये देख सकते हैं ये दोनों ईयरबड्स हमारे हाथ में है। लेफ्ट और राइट दोनों में यहाँ पे आप देख सकते हैं सामने की तरफ आपको Wings की ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पे देखिए Wings की ब्रांडिंग है। इसके अलावा ये देखिए ये दोनों जो ईयरबड्स हैं ये आपको इन ईयर वाला आपको ईयरबड्स है जो कि आपको व्हाइट कलर में है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आइए अब हम एक काम करते हैं कि इन दोनों को यहाँ पे चार्जिंग केस पे इन दोनों को यहाँ पे हम लगाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप इसको सामने की तरफ लगाओगे और इसके ठीक सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको इस, एक डिस्प्ले है जिसके ऊपर आप देख सकते हैं कि ओके मेंशन है। तो इससे ये पता चलेगा कि ये जो चार्जिंग केस और ईयरबड्स है वो कितना चार्ज है। तो ये एक काफ़ी एक अच्छा आपको लुक दे रहा है, सामने से आप देख सकते हैं व्हाइट कलर में ओके डिस्प्ले आप देख सकते हैं। ये जो इसका जो चार्जिंग केस है ये काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहा है। अभी तक मैंने जितने भी आपको रिव्यू किए हैं ईयरबड्स उसमें मैंने इस तरह का ईयरबड्स मैंने अभी तक कोई रिव्यू नहीं किया। काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, ये आप देख सकते हैं। इसका जो ऐप है विंग सिंक, इसको मैंने अपने स्मार्टफोन के ऊपर इंस्टॉल कर लिया है और इस earbuds को मैंने इसके साथ कनेक्ट भी कर लिया है, ये देख सकते हैं। यहाँ पे आपको Phantom 345 मेंशन है, यहाँ पे आप लेफ्ट एंड राइट आप देख सकते हैं। इस ऐप में यहाँ पे सामने कुछ मेंशन है, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। ये है आपको EQ modes, touch controls, locate the earbuds और मोर, ये सब कुछ आपको यहाँ सामने मेंशन है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे मैंने EQ modes के ऊपर टैप किया और इसके अंदर आ गए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे आपको इक्वलाइजर्स मेंशन है। इसके अंदर जो इक्वलाइजर्स हैं वो हैं आपको default, popular, rock, folk, classic, country, jazz, soft bass, soft pitch, ये सब कुछ आपको यहाँ मेंशन है। यहाँ से हम बाहर निकलते हैं। अब हम टच कंट्रोल्स के ऊपर टैप करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, टच कंट्रोल के अंदर आपको सिंगल टैप है, डबल टैप है, ट्रिपल टैप है, लॉन्ग प्रेस टैप, ये सब कुछ आपको मेंशन है। तो इस तरीके से आप इनके earbuds के ऊपर आप टैप करके जो भी आपको कंट्रोल्स देना है वो आप यहाँ से आप दे सकते हैं। इसके बाद ये देखिए, यहाँ पे मैंने मोर के ऊपर टैप किया तो यहाँ पे है आपको ऑटो शटडाउन टाइमर है, डिवाइस नेम है और game mode स्विच, ये सब कुछ आपको यहाँ दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ से हम बाहर निकलते हैं। तो ये सब कुछ आपको इस ऐप के अंदर है।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने दोनों कानों में इस earbuds को लगा लिया है और इसके ऊपर हम सबसे पहले इसके फिटिंग की क्वालिटी को टेस्ट करेंगे। अगर ये हमारे कानों से निकल जाता है, इसका मतलब इसकी फिटिंग जो है वो उतनी सही नहीं है, या फिर इसके अंदर जो आपको different different shapes and size के जो earbuds दिए गए थे उनको आप इसमें लगाकर आप अपने कान का जो आपका होल है उस हिसाब से आप फिट कर सकते हो। तो आइए अब हम अपने इस सर को काफ़ी तेज़ी से हिलाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने अपने इस सर को काफ़ी तेज़ी से हिलाया, फिर भी ये दोनों earbuds है ये हमारे कानों से बाहर नहीं निकले हैं, यानी इसकी जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी है। तो आइए अब हम इसके ऊपर साउंड की क्वालिटी को टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने इसको ऑलरेडी इसके ऐप के साथ इसको कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पे अभी मैंने वीडियो में थोड़ी देर पहले दिखाया था कि ये जो आपको earbuds है इस ऐप के साथ भी कनेक्टेड है। तो इसके ऊपर हम एक साउंड को अब हम प्ले करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने साउंड को प्ले कर लिया है और इसके जो इक्वलाइजर्स के बारे में हम बात करें तो यहाँ पे जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया था कि डिफरेंट डिफरेंट आपको इक्वलाइजर्स आपको इसमें अवेलेबल है, जैसे कि रॉक है, फोक है। तो आप जो भी म्यूजिक सुन रहे हो उस हिसाब से आप यहाँ पे इक्वलाइजर को आप सेट कर सकते हो। तो उससे क्या है कि आपको जो साउंड की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी आएगी। तो यहाँ पे मैं जैसे म्यूजिक को सुनते समय आपको बताना चाहूँगा कि साउंड की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। आपको म्यूजिक और लिरिक्स जो है वो काफ़ी अच्छे से सिंक्रोनाइज हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये दोनों जो earbuds है ये आपको टच कंट्रोल सेंसर्स के साथ आते हैं, जैसे कि अभी मैंने वीडियो में थोड़ी देर पहले आपको बताया था। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको डबल टैप करूँगा तो ये जो अभी मैं गाने को सुन रहा था वो आपको पॉज हो चुका है। अगर आपको प्ले करना है तो फिर डबल टैप आप करोगे तो वो प्ले हो जाएगा। तो ये दोनों कंट्रोल जो हैं सिंगल टैप पे, डबल टैप पे, ट्रिपल टैप पे, या फिर और जो कंट्रोल्स हैं वो इसके ऐप के अंदर आपको काफ़ी डिटेल में अवेलेबल है, वहाँ से भी आप जाके आप चेक कर सकते हैं। तो ओवरऑल ये काफ़ी एक अच्छा मुझे ये आपको ईयरबड्स लग रहा है। और एक और बात बताना चाहूँगा कि मुझे पता भी नहीं चल रहा है कि मैंने अभी अपने कानों में कोई भी डिवाइस लगाया हुआ है। काफ़ी इसका वजन जो है वो हल्का है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने लेफ्ट एंड राइट दोनों जो ईयरबड्स हैं उसको यहाँ पे मैंने लगा दिया है। इसमें आप जैसे ही इन दोनों ईयरबड्स को आप लगाओगे तो यहाँ पे इसका जो डिस्प्ले है उसके ऊपर आपको ये दिखेगा कि इसमें कितनी बैटरी बची है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है आपको इसके चार्जिंग केस का। ये पूरा का पूरा आपको ट्रांसपेरेंट है, जैसे कि अभी इसके डिज़ाइन में मैंने आपको दिखाया। ये काफ़ी अच्छा मुझे आपको एक गेमिंग ईयरबड्स लगा। तो दोस्तों आपको ये ईयरबड्स कैसा लगा ये आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। इसका प्राइस कितना है, इसको आप कहाँ से परचेज करोगे, ये सारी बातें मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एरिया में आपके साथ शेयर कर दूंगा। अब मैं आपसे इस वीडियो से विदा लेना चाहूँगा। Sayonara, take care, thank you.